नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है हरीस और आप देख रहे हैं इलेक्टोनिस वर्मा तो दोस्तो देखे आपको नहीं इस तरीके से सर्किट मिल जाता है ओनलाइन जिससे आप एक लीथियम बैटरी का जो एमेच लिखा हुआ है उसको चेक कर सकते हैं यह देखिए कुछ इस तरीक में एक रजिस्टेंस मिलता है किसी में दो मिलता है तो यहां पर देखे रजिस्टेंस हमारा देखे 7.5 ओम का 5 बाट में है और इस रजिस्टेंस के जो कनेक्शन है वो देखिए यहां पर आर आर लिखा हुआ है यानि कि यहां रजिस्टेंस लगेगा रजिस्टेंस यहां लिखा हुआ है देखिए माइनस पिलस तो होल्डर हमारा माइनस पिलस पर लग जाएगा अब यहाँ पर हमें इस बैटरी को जब हम चेक करेंगे कि इस पर यह तीन अजार एमेच लिखा हुआ है या नहीं तो हम यहाँ पर सबसे पहले हमें इसे क्या करना होगा फुल पर लगा देते हैं यह हमने यहाँ पर इसे चार्जिंग पर लगा दिया है अब यह जब हमारी बैटरी फूल चार्ज हो जाएगी तो हम फिर इस वाले सर्किट से इसे चेक करेंगे कि यह सर्किट से जो यह एमेच इसमें 3000 लिखा हुआ है यह 3000 है यह नहीं है क्योंकि इस स पूरा सर्किट जो है हमारा चार्जर से चलता है और बैटरी से इसका कोई भी लेना देना नहीं होता और यहाँ पर यह शिरिफ बैटरी को ही टेस्टिंग करेगा उसका कोई भी लोड नहीं लेता तो इस तरीके से यह सर्किट हमें मिलता है अब मैं यहाँ पर क्या करता हम फुल चार्ज कर लेते हैं, फुल चार्ज करने के बाद फिर मैं इसे टेस्टिंग पर लगाऊंगा, फिर हम देखेंगे जो इसका mh है, वो इतना है या नहीं है, तो दोस्तो आगे चलते हैं, आगे में इस बैटरी को पहले लेकिन देखिए बैटरी लगाने पर यह नहीं बैटरी को चेक करेंगा अब यहां पर हम चार्जट लगा के इसे ओन करेंगे लेकिन एक चीज हमेशा याद रखें जिस समय इस से टैश्टिंग चल रही हो ना ही आपको चार्जट निकालना एगा और ना ही लाइट जानी चा तो यहाँ पर हमने इस मोडल कोन कर दिया अब यहाँ पर इस मोड के अंदर यहाँ पर प्यूट कर ना था ओْ है हुआ करते ही यह दिखा रहा रहा तो हमारी बैटरी सही नहीं लगी हुई है, तो हम इस बैटरी को एक बार इस तरीके से sell कर देते हैं, अब दुवारा हम इससे check करते हैं, तो यहाँ पर ok करते हैं और इससे ok कर देते हैं, तो यह देखिए, यानि कि battery हमारी है भी सब्समारी नहीं तो यहां पर वो एरर दिखा रहा था अब यह बैटरी जो है हमारी चेक करना चालू कर दिया इसने तो आप देखते हैं हमें यह बैटरी जो इस पर 3000 एमेच लिखा हुआ है कितना एमेच का बैटरी है यह देखिए अब यह बैटरी की एमेच करना चालू कर दिया लेकिन एक चीज हमेशा याद रखे कि जब यह बैटरी की एमेच को चेक करेगा तब आपकी ना ही चार्जर निकलना चाहिए ना ही लाइट जानी चाहिए यह देखिए तो यहाँ पर देखिए बैटरी की बोल्टेज भी दिखा रहा है और बैटरी कितना है में सीच 해야 कर दिया वह दिखा रहा है और यह अब चेक चाहिंग करने में कम से कम इसको दो से डाई गंटे तीन गंटे या चार गंटे भी लग सकते हैं यह देखिए तो दोस्तों हम इसे कुछ देर के लिए छोड़ देते हैं और फिर देखते हैं कि जिए इसकी बैटरी की जो mh है वो कितनी चेक होती है तो देखिए दोस्तों तीन से चार गंटे के बाद बैटरी हमारी पूरी तरह टेस्टिंग हो चुकी है और देखिए टेस्टिंग में जो इसकी mp8 देखिए यहां पर दिखा रहे हैं mh जो है 1078 यानि कि यह 1100 कुछ mh का बैटरी है और इस पे लिखा हुआ है 3000 तो इस तरीक से पहले आप सोप पे जाएं शिरिफ एक बैटरी लेके आएं और उसको टेस्टिंग करने के बाद तब अधर बैटरी लेके आएं तो इस तरीके से आप कोई भी बैटरी को टेस्ट कर सकते हैं देखिए यह देखिए 1078 यानि कि यह 1100 के आसपास ही इस बैटरी का जो है वै कर सकते हैं